Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करेंगे 4 मंथ Baby के माइलस्टोन के बारे में। शिशु जन्म के हर महीने कुछ ना कुछ नया सीखता है। इस टाइम पे उसका ना सिर्फ शारीरिक डेवलपमेंट हो रहा होता है, बल्कि उसका मानसिक, भावनात्मक तरीके से भी उसका डेवलपमेंट हो रहा होता है। अब हम बात करते हैं बच्चे के मानसिक डेवलपमेंट के बारे में, यानी कि उसके मेंटल डेवलपमेंट के बारे में। मेंटल डेवलपमेंट में आप फर्स्ट चीज़ जो बच्चों में नोटिस करोगे वो ये है कि बच्चा इस टाइम पे चीज़ों को समझना स्टार्ट कर देता है। Baby 3 मंथ तक बहुत कम चीज़ों को ही समझना स्टार्ट करते हैं, बट जैसे जैसे बच्चा बड़ा हो रहा होता है, 4 महीने का होता है, वो अपने माता पिता, अपने करीबी जो भी उनके आसपास रहते हैं उनको पहचानना स्टार्ट कर देता है। वो उन्हें दूर से ही देख के पहचानने लगता है, उनकी आवाज़ पे, उनके टच पे वो उसे समझना स्टार्ट कर देता है। जब हम बच्चे को टच करते हैं वो उस पर रिएक्ट करता है। रिएक्ट वो हंस के कर सकता है, स्माइल करता है, या फिर आपसे बात करके भी वो रिएक्ट करने की कोशिश करता है। सेकंड माइलस्टोन जो आपका Baby इस टाइम पे अचीव करेगा वो ये है कि अब आपका Baby चीज़ों को याद रखना स्टार्ट कर देता है। 4 मंथ के Baby की जो मेमोरी होती है वो धीरे धीरे स्ट्रॉन्ग होती जाती है। जैसे कि आप नोटिस करोगे, आप अपने Baby के सामने कोई भी चीज़ लेके जाना और फिर उसे हटा लेना, तो आपका Baby क्या करेगा, उसे ढूँढने की कोशिश करेगा वो उसकी। एंड इसके अलावा क्या होता है, बच्चों की कुछ फेवरेट चीज़ें होती हैं, जब वो डेली उन्हें देख रहे होते हैं तो आप उन्हें वापस जब बच्चों को दिखाओगे उनके आंखों के आगे से हटा के, तो क्या कहता है बच्चा रिएक्ट करता है, उसे पहचान जाता है। तो इस तरीके से क्या होता है, बच्चों की जो मेमोरी होती है वो स्ट्रांग हो रही होती है। थर्ड डेवलपमेंट जो आपको दिखाई देगा वो ये है कि इस टाइम पे आपका बच्चा आपको प्यार जताना स्टार्ट कर देता है। आप नोटिस करोगे जब आप अपने Baby से बात कर रहे होते हैं तो वो भी आपसे बातें करना स्टार्ट कर देते हैं, आपकी आवाज़ पे रिएक्ट करना स्टार्ट कर देते हैं। जब भी आप अपने Baby को प्यार करते हैं, दुलारते हैं, उसको पुचकारते हैं, तो आप देखोगे कि Baby उस पर रिएक्ट कर रहा है। वो या तो हंसेगा या फिर अपने गाल आपके पास लाने की कोशिश करेगा या फिर अपने फिंगर से आपको टच करने की कोशिश करता है। ये सारा उसका तरीका होता है अपने प्यार जताने का। फोर्थ डेवलपमेंट जो आप नोटिस करोगे अपने Baby को वो ये है कि अब बच्चा अपनी खुशी और दुख दोनों को समझना स्टार्ट कर देता है। आप देखोगे जब आप बच्चों के साथ खेल रहे होते हो या फिर उनसे बात कर रहे होते हो तो वो हैप्पी होते हैं, तो उस टाइम पे वो रिएक्ट करते हैं और उनका रिएक्ट करने का तरीका होता है कि वो आपसे बात करने की कोशिश करते हैं। तो इस तरीके से वो आपको अपनी खुशी ज़ाहिर करने की कोशिश करते हैं। और जब वो बीमार होते हैं, परेशान होते हैं या फिर उनको आपकी अटेंशन चाहिए होती है तो वो रोना स्टार्ट कर देते हैं। वो समझना स्टार्ट करते हैं कि उन्हें कब खुश फील होती है, कब दुख होता है, वो हमारे रिएक्शन पे ही डिपेंड करते हैं। अब हम बात करेंगे बच्चों के शारीरिक विकास यानी कि फिजिकल डेवलपमेंट में आपको क्या-क्या चेंजेस दिखाई देंगे, आपका Baby अब कौन-कौन से डेवलपमेंट को अचीव करेगा। फिजिकल डेवलपमेंट में सबसे पहली चीज़ जो आपको दिखाई देगी वो ये है कि अब आपके Baby का जो हेड है उसका बैलेंस बनना स्टार्ट हो गया है। अब बच्चा अपनी गर्दन को बैलेंस बनाने लग जाएगा। जो बच्चा छोटा होता है तो क्या होता है, उसकी गर्दन बहुत ज़्यादा हिलती है, वो प्रॉपर बैलेंस नहीं बना पाता है। बट जैसे जैसे बच्चा बड़ा होने लगता है उसकी गर्दन का जो बैलेंस है वो बनना स्टार्ट हो जाता है और फोर मंथ आते आते बच्चा अपने हेड को कंट्रोल में करना स्टार्ट कर देता है। अब वो अपने गर्दन को बैलेंस बनाना सीख जाता है। अब बच्चा बिना किसी सहारे को अपने सिर को सीधा रख सकता है। नेक्स्ट चेंजेस जो आपको अपने Baby में दिखाई देंगे वो ये है कि अब बच्चा सहारे से बैठना स्टार्ट कर देता है। हाँ, अब आप अपने बच्चे को सहारे के थ्रू बैठाना शुरू कर सकते हो। जैसे कि आप अपने Baby को जब बैठा रहे हो तो उसके आसपास आप पिलो लगा के बैठा सकते हो, किसी चीज़ का सपोर्ट के थ्रू आप अपने Baby को बैठाना स्टार्ट कर सकते हो। थर्ड चेंजेस जो आपको अपने Baby में दिखाई देगा वो ये है कि अब बच्चे चीज़ों को पकड़ना स्टार्ट कर देते हैं। जी हाँ, अब आप अपने बच्चे को कोई भी चीज़ पकड़ाओगे, लाइक उसका टॉयज आप उसे दोगे या अपने फिंगर या जो भी चीज़ आप उसे दोगे पकड़ने के लिए, वो उसे थोड़ी देर के लिए होल्ड करना स्टार्ट कर देता है। वो उसे गिराएगा भी नहीं और होल्ड करके अपने एक हाथ से दूसरे हाथ में भी ट्रांसफ़र करना स्टार्ट कर देता है। नेक्स्ट डेवलपमेंट जो आपका Baby इस मंथ में पूरा करने वाला है वो ये है कि अब बच्चा चीज़ों को मुंह में डालना स्टार्ट कर देगा। Don't worry, अगर आपका Baby चीज़ों को मुंह में डालता है, अपना थंब सकिंग करता है या फिर कोई भी उसके आसपास जो चीज़ें हैं उनको मुंह में डालता है तो बिल्कुल नॉर्मल है, ये एक Growth and development का ही पार्ट होता है। बस आप लोगों को इस चीज़ का ध्यान रखना है कि उसके आसपास कोई भी टॉयज या फिर जो भी सामान है वो एकदम क्लीन होना चाहिए, क्योंकि अब Baby मुंह में डालना स्टार्ट कर दिया, उसका थंब या फिंगर सब क्लीन होना चाहिए, क्योंकि कुछ भी अगर गंदा होगा तो वो सारी चीज़ें बच्चे के पेट में जा सकती है, उसे जर्म से इन्फेक्शन हो सकता है। तो बस आपको ये ध्यान में रखना है कि उसके आसपास के सराउंडिंग की जो भी चीज़ें उसके नियर बाई उनको आपको क्लीन रखना है। नेक्स्ट फिजिकल चेंजेस जो आप अपने Baby में नोटिस करोगे वो ये है कि अब बच्चा आवाज़ को सुनना स्टार्ट कर देता है, उसके साथ साथ वो आवाज़ पे रिएक्ट करना भी स्टार्ट करेगा। अब आप अपने Baby से जितना चाहे बात कर सकते हो, वो आपकी आवाज़ को सुनेगा, आपकी आवाज़ पे रिएक्ट करेगा। आप जब बात करोगे तो आप देखोगे कि आपका Baby आपकी बातों पे रिएक्ट कर रहा है, स्माइल कर रहा है, आपसे बात करने की कोशिश कर रहा है। तो हाँ, ये सारी चीज़ें आपको इस मंथ में अपने Baby में दिखाई देंगी। अब हम बात करेंगे इमोशनल चेंजेज के, बच्चों के अंदर कौन-कौन से इमोशनल चेंजेज आएंगे जो आप लोग देखोगे। अगर हम बात करते हैं सोशल एंड इमोशनल development या फिर आप कह सकते हो सामाजिक और भावनात्मक विकास, तो इसमें सबसे पहली चीज़ जो आप अपने Baby में देखोगे वो ये है कि अब बच्चा हंसना मुस्कुराना सीख जाता है। 4 महीने का शिशु अपने माता-पिता या फिर उसके साथ में जो भी लोग हैं उनको पहचानने लगता है, उनसे बात करता है, उनको देख के मुस्कुराता है, हंसता है। नेक्स्ट जो डेवलपमेंट आप लोगों को अपने Baby में दिखाई देगा वो ये है कि अब बच्चा आपको कॉपी करने की कोशिश करेगा। जी हाँ, अगर आप उससे बात करते हो, आवाज़ निकालते हो तो वो भी सेम आवाज़ निकालेगा। आप जो भी कर रहे हो, उससे बात कर रहे हो, आवाज़ निकाल रहे हो, तो वो उन सब की चीज़ों की, आपके हाव भाव की, आपके हाथों की कॉपी करने की कोशिश करेगा।
नेक्स्ट डेवलपमेंट जो आप अपने Baby में देखोगे वो ये है कि इस टाइम पे बच्चों को खेलना पसंद आने लगता है। आप अपने बच्चों के साथ पीके बू गेम खेल सकते हो या फिर आप उसे बाहर आउटडोर लेके जाना स्टार्ट कर सकते हो। अब बच्चा आसपास की चीज़ों को देखना स्टार्ट कर देता है। एक फिक्स टाइम पे आप देखोगे कि अपने Baby को आप बाहर लेके जा रहे हो तो आसपास की चीज़ों में, खेल में अपना इंटरेस्ट शो करना स्टार्ट कर देता है। तो अपने Baby के साथ ज़्यादा से ज़्यादा खेलिए। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि आपको और भी ऐसे वीडियो फ्यूचर में मिल सके।